दोस्तों क्या आपका भी Facebook एकाउंट कुछ इस प्रकार से लॉक हो चुका है यूर एकाउंट है जब भी आप गेट शार्ट पर क्लिक करते हैं नेक्श पर क्लिक करते हैं तो वहाँ पी आपके सामने confirm your identity को option आ रहा है यूर आपके पास आपका कोई भी ऐसा document नहीं है कि अगर आपके भी सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ रहा है confirm your identity तो ऐसे में कैसे आप अपना Facebook एकाउंट अनलॉक कर सकते हैं बैदाओ document चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो सब सब फस्ट में आपको अपने ID को अनलॉक करने के लिए तो जिये search करना होगा Facebook feedback ठीक है यहां पर आपको Facebook feedback लिखके यहां पर search कर देना होगा और जिसे आप इतना लिखके search कर देंगे तो यहां से आपके सामने बहुत सरा option आ जाएगा यहां से आपके सामने एक option आएगा यूर्फ फिडवेक अबाउट होंपेज तो गाई यहां पर आपको simply किलिक करना होगा यूर्फ फिडवेक अबाउट होंपेज पर ठीक है और जिसे आप इस पे कलिक कर देंगे तो यहां पर प्रिपे सामने कुछ इस प्रकाश से इन्ट फार्म को फॉम को फील करना हो तो किस तरह है one आपको लिखना होगा माई फेस्बूक एकाउंट ट्याँ़ुकल नोग लिख देना होगा तो सेकन्ड में आपके वस्वेंस व्त्न इमेल एडर्स डालने के बाद निच्छे आपके समने option आएगा choose one का ठीक है तो यहाँ पे आपको choose one पे simply click करना होगा जिसे आप इस पे click कर दिंगे तो यहाँ से आपके समने desktop and laptop, iphone, android phone तो यहाँ से आपके समने यह सब भी option आजाएगा तो यहाँ पे आप जो भी device use कर रहे हैं उसे यहाँ पे आपको select करना होगा ज्यादा तर लोग android use करते हैं मैं भी android user हूँ ठीक है इसलिए मैं android phone को select करूँ तो यहाँ पे android phone को select करने के बाद निचे आपके सामने your feedback को option आजाएगा तो यहाँ पे आपको करना क्या होगा यहाँ पी आपको यह प्रॉपर अपील डालना होगा तो अपील कहां से भी लेगा अपील आपको इस बीडियो के description में से मिल जायाएगा वहाँ से आपको copy करन आपके सामने your feedback को अपील में आपको यह सभी इनफोर्मेशन फिल कर देना होगा अपने फेजोके according यहाँ पर निचे आपके सामने send को option आजाएगा यहाँ पील डालने के बार निचे संट को option आजाएगा यहाँप आपको send पे क्लिक करना होगा ठीक है चलिए यहाँ पर हम complete हो चुका है help center को option आ चुका है ठीक है जैसे आप send पे क्लिक करेंगे यहां से आपके सामने help center को option आ जाए अभी यहाँ पे next process करना होगा second process करना होगा तो इसके लिए यहाँ पे आपको search bar का एक icon देखने को मिल जाएगा इस पे click करना होगा इस पे आप इस पे click करके search कर देंगे तो यहां से आपके सामने बहुत सवरा option आ जाएगा तो यहां पर आपके सामने second make option आएगा my facebook account is locked and I am not getting phone or email when trying to confirm my account यहां पर आपको इस पे click करना होगा ठीक है और जिसे आप इस पे click कर देंगे तो और जिसे आप no पे click कर देंगे तो यहां से आपके सामने second में option आएगा this solution does not work तो यहां पर आपको इस पे click करना होगा और इस पे click करने के बाद यहां से आपके सामने optional का option आ जाएगा अब यहां पे option पे same वही appeal copy करके paste कर देना होगा दिन यहां से आपके सामने submit को option आ जाएगा तो यहां पे आपको submit पे click कर देना होगा ठीक है चलिए हमें आपके submit पे click कर देते हैं जिसे आप submit पे click कर देंगे तो यहां से आपके सामन thanks को option आएगा thanks your feedback improve this answer को option आजाएगा यहां पे अब आपको करना क्या होगा यहां पे आपको back आजाना होगा यहां पे आपको wait करना होगा ठीक है यहां पे आपको wait कितने दिन करना है यहां पे आपको लगबग 24-48 गंटे wait करना है यहां पे आपको अपना Facebook अकाउंट login करना है तो वहाँ पी आपका जो option है चेंज हो जाएगा गेटी कोड़वाई email, गेटी कोड़वाई phone number या फिर इंटर यो date of birth का option आ जाएगा तो वहाँ पी आप जिए उसे easily unlock कर पाएंगे अपने lock account को यह जो trick है कुछ account में work करेगा बट कुछ account में work नहीं करेगा तो गाइस यही था आज का वीडियो, वीडियो कैसा लागा वीडियो अच्छा लागा हो तो वीडियो को लाइक कर देना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आकन को प्रेस कर देना इसे आपको helpful and genuine content मिलते रहेगा तो चिल गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नेक्स्ट टोपिक पर